Chandigarh प्रशासन की तरफ से जो गरीब लोग हैं और प्रवासी मजदूर हैं उन्हें उन्हें घर तक पहुंचाने के लिए व्यवस्था जो उनकी पहल है वो शुरू कर दी गई है। एक फॉर्म वेबसाइट पे उन्होंने जारी किया है जिसे फिल करना होगा और साथ ही एक टोल फ्री नंबर जारी किया है जिस पे संपर्क जो गरीब लोग हैं जो घर जाना चाहते हैं वो अपनी जानकारी दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पर दिक्कत ये है कि जो फॉर्म है वो इंग्लिश में है और इन लोगों को अंग्रेजी नहीं आती है, अनपढ़ हैं और किसी के पास कंप्यूटर या जो बड़ा फ़ोन होता है एंड्रॉयड फ़ोन वो नहीं है। अब जहाँ तक बात है टोल फ्री नंबर की, उस टोल फ्री नंबर में यहाँ पर कई मजदूर फ़ोन कर रहे हैं, इनसे जानते हैं कि क्या संपर्क हो पाया है। क्या नाम है आपका?
विक्की।
कहाँ से हैं?
यूपी।
अच्छा, आ, कितनी बार कॉल किया, क्या संपर्क हुआ या नहीं?
अभी नहीं हुआ, कॉल कर चुके हैं दस बेरा, अभी कॉल नहीं उठा रहे कोई, कॉल भी नहीं लग रहा है।
अच्छा जी, तो ये नंबर आपने कहाँ से लिया?
पेपर से।
आपका क्या नाम है?
मैम मेरा महेश कुमार नाम है जी।
अच्छा, आपने डायल किया था नंबर?
मैम मैंने दो बार नंबर डाल किया फ़ोन लगा ही नहीं।
अच्छा, तो आपको कहाँ से मिला ये नंबर?
हाँ जी। बस मैम मैंने न्यूज़ पेपर से लिया जी। हाँ जी।
न्यूज़पेपर से। तो आ, कितनी बार आपने ट्राई किया और क्या कुछ आप कहना चाहते हैं प्रशासन से, क्या अपील करना चाहते
मैम मैम मैंने दो बार ट्राई किया था, मेरा फ़ोन नहीं लगा। बस मैम यही जानते हैं मैं किसी तरह घर पहुँच जाऊँ बस।
हैं आप?
सर मैम यूपी है।
जी, आ, आपका क्या नाम है?
बबलू सिंह नाम है मेरा।
आपने ट्राई किया नंबर?
हाँ अभी अभी मैं दो थोड़ी देर हुआ मोबाइल से ट्राई किया लेकिन नंबर वो लगा नहीं।
जी, तो यहाँ पर क्या काम करते थे आप?
हाँ जी। हम होटल में काम करते हैं, होटल बंद है और खुलने का चांस भी नहीं है।
जी।
और मालिक खाने वाने का प्रॉब्लम डाल रहा है और जैसे कमेडी कहीं पर बट रहा है वहाँ पर भी गया तो वहाँ पर कोई कोई सुनवाई नहीं हुई।
जी,
हाँ रूम मालिक किराया मांग रहा है।
ओके।
हाँ जी।
तो ये नंबर आपने डायल किया, क्या प्रशासन या किसी अधिकारी से संपर्क अभी तक?
नहीं अभी तक कोई संपर्क नहीं हुआ सर।
अच्छा, तो क्या अपील आपकी प्रशासन से है?
हमारी फील यही है कि हमको यहाँ से निकाला जाए घर पे पहुँचाया जाए और यही कर दे हमारे लिए बहुत अच्छा होगा।
जी, धन्यवाद। तो ये लोग हैं जो घर जाना चाहते हैं, इनका कहना है कि जो टोल फ्री नंबर है वो किसी तरीके से अखबार के माध्यम से इन्होंने वो वहाँ से ले लिया है और उसमें ये लगातार फ़ोन कर रहे हैं, लेकिन अभी तक किसी का संपर्क प्रशासन के किसी अधिकारी से नहीं हो पाया है। अपील बस इनकी यही है कि किसी तरीके से इन्हें घर तक पहुँचाया जाए ताकि जो दिक्कतें उन, इन्हें यहाँ पर आ रही हैं उन दिक्कतों से इन्हें छुटकारा मिल सके। कैमरामैन, जो प्रशासन की जो खामियां हैं हम आपकी जुबानी सुनना चाहते हैं।
देखिए, मैं खामियों से पहले धन्यवाद करूंगा। सुबह खबर पड़ी और रात को मैंने मनोज परिदा जी का ट्वीट देखा, जिसमें उन्होंने कहा कि हमने चंडीगढ़ प्रशासन ने एक ये तय किया है कि जिसके तहत हम नोडल ऑफिसर जो हैं एक अधिकारी को लगा रहे हैं, एक टोल फ्री नंबर रख रहे हैं और दूसरा हम इसमें वेबसाइट में फॉर्म दे रहे हैं जो रजिस्ट्रेशन करवाएंगे जिन्होंने इस जगह से चंडीगढ़ से बाहर जाना है या तो चंडीगढ़ के लोगों ने जब वापस आना है, तो वो जो फॉर्म है वो हमारे चंडीगढ़ प्रशासन की वेबसाइट में उपलब्ध है। देखिए, सबसे पहले मैं ये स्वागत करूंगा और धन्यवाद करूंगा कि ये मुद्दा जो इन्होंने रखा है ये बहुत ही प्रशंसनीय है। सुबह सुबह आया तो इन लोगों को अखबारों के माध्यम से खबर मिल गई, लेकिन इन सब ने ये एक बात कही कि ये जो वेबसाइट जो चंडीगढ़ प्रशासन की है ये तो पढ़े लिखे लोगों के लिए है, ऊपर से अंग्रेजी में है। अब आप बताइए, मैं यहाँ पर, आपको लगता है कि यहाँ पर कई लोगों के पास एंड्रॉयड फ़ोन होंगे या इनके पास कोई कंप्यूटर होगा जिस पे ये चंडीगढ़ प्रशासन की वेबसाइट में जाएंगे और वो फॉर्म भर पाएंगे? तो मुझे लगता है कि ये पहल बहुत अच्छी है, लेकिन इस पहल में जो फॉर्म रजिस्ट्रेशन का जो इन्होंने रखा है पार्ट, उसको कहीं ना कहीं इनको ख़त्म करना चाहिए। उसके लिए स्पेशल कैंप ऑर्गेनाइज करने चाहिए। मैंने बल्कि उस ट्वीट में जवाब भी दिया परिदा साहब को, जो एडवाइज़र साहब हैं, कि आप क्यों नहीं ऐसा करते हैं कि एरिया एसएचओ, पटवारी और जो यहाँ पोस्टमैन जो हैं, जो उस एरिया के हैं, और लंबरदार और लोकल लीडर्स, इन चार लोगों की इन्वॉल्वमेंट से ये लिस्ट को बनाने का काम शुरू करें।
यहाँ पर मेरे साथ सामाजिक संस्था जो प्रवासी मजदूर की चंडीगढ़ में है, उनके सेक्रेटरी भी हैं। सर, ये तो रही फॉर्म की बात, लेकिन एक टोल नंबर भी फ्री प्रशासन की तरफ से जारी किया है, उसमें क्या दिक्कत आप लोगों को आ रही है?
मैडम ऐसा है जो मैं सुबह अखबार के माध्यम से वो टोल फ्री नंबर उठाया और उस पर करीबन आठ बार मैंने खुद प्रयास किया है कि उस फ़ोन को कोई उठाए, लेकिन ना तो कुछ फ़ोन बोल रहा है और ना कोई आवाज़ आ रही उधर से, सिर्फ औपचारिकता ही है। तो मेरे पास ऑलमोस्ट सारे तरफ से लोग आते हैं कि भैया हम लोग गाँव जाएंगे, हमारी व्यवस्था कीजिए। पंद्रह में तो मैं पंद्रह दिन से कम से कम परेशान हूँ कि लोग कह रहे हैं कि मैं यहाँ तक आया कि मैं खुद बस कर लूँगा, आप लोग सिर्फ बस वाले को पास दिला दीजिए कि हम वहाँ तक चले जाएंगे, हम सरकार की पैसे को नहीं यूज करेंगे, लेकिन वो व्यवस्था भी नहीं हो रही है। चंडीगढ़ प्रशासन खास करके मनोज परिंदा सर से आग्रह करेंगे कि वो एक ऐसी ही सामाजिक संस्था के अंदर में कुछ दे दिए, दे दिए, दे दिया जाए उनके अंदर में, ताकि वो फॉर्म फॉर्मेट करके भर दें और अपने अपने एरिया से, जैसे खाना परोसने का काम किया वैसे ही अपने एरिया से अगर वो फॉर्म भर देते हैं तो उन लोगों के जाने की व्यवस्था पूर्णतया हो जाएगा। अन्यथा जो अंग्रेजी का फॉर्म है वो हम लोगों से नहीं भरा जा रहा है, तो ये गरीब मजदूर रिक्शा चालक या ऑटो चालक या दिहाड़ी करने वाले मजदूर वो कहाँ से भर पाएंगे।
आप लोगों के लिए किस तरीके की व्यवस्था की जाए कि आप
फॉर्म तो मिल गया जी ठीक है, लेकिन हम फॉर्म भरने के नहीं जानते तो हम क्या जानते हैं, अनपढ़ गंवार आदमी हैं मालिक, कमाने दिहाड़ दिहाड़ीदार वाले बंदे हैं और मोबाइल नहीं है, कुछ नहीं है, तो कैसे क्या करेंगे हम।
जी। चंडीगढ़ प्रशासन की बहुत अच्छी पहल है कि किसी तरीके से प्रवासी मजदूरों को उनके घर तक पहुंचाया जाए, लेकिन इस पहल में जो ये फॉर्म दिया गया है अंग्रेजी में और जो टोल फ्री नंबर, यहाँ तक पहुँचना इन प्रवासी मजदूरों के लिए बहुत मुश्किल है। अब प्रशासन को देखना होगा कि क्या ऐसी व्यवस्था की जाए कि इनकी जो सूची है उसमें नाम चढ़ जाए और ये लोग भी अपने घर तक पहुँच सके। कैमरामैन शरद के साथ स्वराज एक्सप्रेस के लिए चंडीगढ़ से ईशा ठाकुर।